Good morning students, कैसे हैं आप, आज मैं फिर आपके साथ हूँ, एक नई वीडियो के साथ आज हम NCERT कक्षा आठवी भुगोल पाठ्थय पुस्तक का आकरी पाठ पाठ छे मानो संसाधन पर आधारित क्वीज करेंगे इस क्वीज को करने के बाद आप समझ पाएंगे कि आपसे परिक्षा में किस परकार के कोशन पूछे जा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो जो क्वीज पर आधारित है निमलिखित में से सही विकल्प का चैन कीजिए प्रशन पहला विश्व की कुल जनसंख्या का लगबक 75% लोग रहते हैं और इसके विकल्प है और इसके विकल्प है प्रशन दो विश्व की सरवाधिक आबादी वाला देश कौन सा है और इसके विकल्प है A. भारत B. अमेरिका C. बांगलादेश और D. चीन और इसका सही विकल्प है D. चीन प्रशन तीन विश्व की तीसरी सबसे बड़ी आबादी वाला देश है और इसके विकल्प है A. चीन B. सयुक्त राजे अमेरिका C. भारत और D. शिरीलंका और इसका सही विकल्प है B. सयुक्त राजे अमेरिका प्रशन चार भारत का ओसत जनसंख्या घनत्व क्या है और इसके विकल्प है A. 382 व्यक्ती वर्ग किलोमेटर B. 924 व्यक्ती वर्ग किलोमेटर C. 832 व्यक्ती वर्ग किलोमेटर और D. 283 व्यक्ती वर्ग किलोमेटर और इसका सही विकल्प है A. 382 व्यक्ती वर्ग किलोमेटर प्रेशन पाँच परतेक वर्ष किस दिन विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है और इसके विकल्प है A. 20 जुलाई B. 11 जुलाई C. 3 दिसंबर D. 15 जन्वरी और इसका सही विकल्प है B. 11 जुलाई प्रेशन चे जनसंख्या परिवर्तन का कारण नहीं है और इसके विकल्प है A. जनमदर B. मृत्युदर C. परवास D. रोजगार और इसका सही विकल्प है D. रोजगार प्रेशन साथ डैश भारत का सबसे अधिक आबादी वाला शहर है और इसके विकल्प है A. दिल्ली B. चैनने C. मुंबई D. इंदोर और इसका सही विकल्प है C. मुंबई प्रेशन आठ आपरवास के कारण जनसंख्या में व्रिधी हुई है और इसके विकल्प है A. रोजगार B. ऑस्टेलिया में C. जापान में D. बेल्जियम में और इसका सही विकल्प है B. आस्टेलिया आस्टेलिया में आपरवास के कारण जनसंख्या बढ़ रही है प्रेशन नो डैश अधिक होने पर जनसंख्या बढ़ जाती है और इसके विकल्प है A. उत्परवास B. मृत्युदर C. जनमदर D. पानी की उपलब्धा और इसका सही विकल्प है C. जनमदर जनमदर अधिक होने पर जनसंख्या बढ़ती है बच्चो प्रेशन दस युरोप का सबसे अधिक आबादी वाला देश है और इसके विकल्प है A. बेल्जियम B. डेनमार्क C. स्वीडन D. रूस और इसका सही विकल्प है D. रूस रूस युरोप का सबसे अधिक आबादी वाला देश है तो प्यारे बच्चो मानो संसाधन पाठ की यह क्वीज पूरी हुई विडियो को ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए आज के लिए इतना ही यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो अन्य शेक्षनिक वीडियो देखने के लिए जल्दी से चैनल को सबस्क्राइब कीजिए अगली वीडियो में आपसे फिर मिलूंगी तब तक अपना ख्याल रखिए धन्यवाद